नमस्कार दोस्तों, knowledge Max में आपका स्वागत है। एक अक्टूबर से कुछ टैक्स के रूल्स चेंज हुए हैं, उनके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। पहले एक मैंने वीडियो बनाया था लेकिन वो डिटेल में नहीं था, आज थोड़ा डिटेल में वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको उसके बारे में जानकारी मिले कि income tax या इस तरीके के savings के जो रूल हैं वो क्या-क्या चेंज हुए हैं और आप कहां आपके जेब पर भारी पड़ने वाले हैं, कहां आपको फ़ायदा होने वाला है। अगर आपने अभी तक Mission-Crorepati इस ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना जब आप knowledge Max को सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बढ़ने से पहले ये एक Disclaimer है, लीगल Disclaimer, कि किसी भी तरह का कोई भी investment करने से पहले आप अपने विवेक से काम लें। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। ओके, तो जो रूल चेंज हुए हैं 2024 1 अक्टूबर से, उसमें पहला रूल है हायर एसटीटी लगने वाला है। फ्यूचर्स पे 0.02 एंड ऑप्शंस पे 0.01 परसेंट। फ्यूचर एंड ऑप्शंस का सरकार का कहना है फ्यूचर एंड ऑप्शंस की आ, में लोगों के पार्टिसिपेशन को या यंग जनरेशन के पार्टिसिपेशन को कम करने के लिए कदम उठाया। हालांकि मैं इससे सहमत नहीं हूँ, चलो फिर भी जो भी है ये टैक्स आपके ऊपर लग रहा है एक अक्टूबर से। आधार को मैंडेटरी कर दिया है जब भी आप कोई पैन कार्ड अप्लाई करते हैं या आप income tax रिटर्न का फॉर्म भरते हैं, income tax रिटर्न भरते हैं, एनरोलमेंट आईडी उसमें काम नहीं करेगी। आपको या तो आधार कंप्लीट चाहिए, नहीं तो उसके बगैर ये काम नहीं होगा। ये एक बड़ा गजब का चेंज किया इन्होंने जो बड़ा लोगों में भारी पड़ने वाला है। शेयर बाई बैक को अब ट्रीट किया जाएगा डिविडेंड्स की तरह। इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी जो पहले टैक्स पे करती थी बाई बैक पे, वो अब आपकी इनकम में कैपिटल गेन माना जाएगा और उसके ऊपर टैक्स लगेगा, इनकम में आपके में टैक्सेबल में हो जाएगा। थर्टी परसेंट वाला है कैपिटल गेन वाला टैक्स इस पे लग गया, सीधी सी बात ये आपके कैपिटल गेन में ऐड हो गया ये, ठीक है। टीडीएस फ्लोटिंग में 10% अप्लाई होगा। सेंट्रल या स्टेट का कोई भी बॉन्ड अगर उसकी अर्न्ड वैल्यू 10,000 पर ईयर से ज़्यादा है तो उसके ऊपर आपके ऊपर आपको 10% टीडीएस देना पड़ेगा। इतना तो टैक्स भी नहीं मिलता जितना टीडीएस काट लेंगे ये। सरकार इतना टैक्स काटती है यार, रिटर्न में कुछ मिलता नहीं, एक मेडिकल फैसिलिटी एजुकेशन तक नहीं मिलती है। टीडीएस रेट रिडक्शन, और इसीलिए गडकरी जी ने कहा था कि सरकार को सोचना चाहिए कि हेल्थ इंश्योरेंस पे टैक्स रेट कम करें, GST कम करें। मतलब उनके खुद के मंत्री करें फिर भी समझ में नहीं आता है। टीडीएस रेट रिडक्शन, यहाँ पर सरकार ने थोड़ा सा आपको राहत देने की कोशिश की है। कौन कौन सी चीज़ें हैं जहाँ पर टीडीएस के रेट में रिडक्शन हुआ है उसके बारे में मैं बात करूंगा। एक ये अच्छी पहल है सरकार की, we must appreciate, इसको जरूर अप्रिशिएट करना चाहिए। विवाद से विश्वास तक, income tax में इतने सारे लोगों के पेंच फंसे रहते हैं, विवाद से विश्वास स्कीम लागू हो गई है एक अक्टूबर से इकतीस दिसंबर तक चलेगी। इसका फायदा आप जरूर उठाएं। पहले भी इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था, ठीक है। तो मैं अब अब आपको सिर्फ ये बताने वाला हूं कि ये टीडीएस जो कट हुआ है वो किस किस प्रावधान के अंदर में कट हुआ है जहां पर आपकी जेब पर थोड़ा सा फायदा पड़ने वाला है। तो ये बिजनेस टुडे की एक डेटा है वहाँ से लिया मैंने बिजनेस टुडे से। सेक्शन 194 डीए में जहाँ पर इंश्योरेंस पॉलिसी पे पेमेंट होती थी वहाँ पर टीडीएस 5% से घट के 2% हो गया है। कमीशन जहाँ सेल ऑफ लॉटरी टिकट वगैरह में जो कमीशन होता था उसमें 5% से घट के 2% हो गया है 1 अक्टूबर से। सेक्शन 194 एच में पेमेंट कमीशन ऑन ब्रोकरेज जो होती थी उसमें भी 5% से घट के 2% हो गया है। तो यहाँ पर 3% का फायदा मिलने वाला है लोगों को जो इस क्षेत्र में काम करते हैं या जो इस तरीके की चीजें अवेल करते हैं। अच्छा, अगला है payment of certain sums by certain Hindu और individual undivided family. Hindu undivided family या कुछ इंडिविजुअल ऐसी कुछ पेमेंट्स क्लैरिफाई नहीं की है, कुछ पेमेंट्स जिनमें 5% लगता था उसको भी 2% कर दिया है। ठीक है, तो कुल मिला के ये है कि टीडीएस ऐसी चीजों में जब 5% था वहां 2% हो गया है। लेकिन सेक्शन 194 ओ में payment of certain sum by e commerce operator to e commerce participant, e commerce operator e commerce participants को जो पेमेंट करते थे वो 1% से घट के point zero point one percent हो गई है, यानी करीब 0.9% का इसमें फायदा हुआ है, 0.9 का फायदा हुआ है 1 अक्टूबर से। और कुछ, अ, 194 एफ के अंडर में जितने भी टीडीएस लगते थे, जहां पर भी, जहां पर भी जो टैक्स लगता था उसको फोरगो कर दिया, उसको हटा दिया है, अब वो नहीं लगेगा। जैसे repurchase of units by mutual fund और यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया और ऐसी चीजें इन पे नहीं लगने वाला है। दोस्तों ये फायदा होने वाला है 2004 में 1 अक्टूबर से आपके टीडीएस में इन चीज़ों पे, बाकी सब पे टैक्स बढ़ा है, घटा कहीं नहीं है। KnowledgeMax को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि ऐसे वीडियो आपके पास आते रहें। Thank you very much, take care, जय हिंद।